जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का studybypathaksir चैनल में। आज हम सामान्य हिंदी के अंतर्गत शुद्ध वर्तनियों को सीखेंगे। बिना देरी करते हुए पहला प्रश्न आपके सामने बोर्ड पर लगा है। पहले इसे हम समझते हैं और उसके बाद इसका आंसर करेंगे। इस स्लाइड में कुल 40 प्रश्न हैं। प्रश्न है, वर्तनी की दृष्टि से कौन सा शब्द अशुद्ध है? आपको अशुद्ध शब्द का चयन करना है, यानी बताना है कि कौन सा शब्द हिंदी की वर्तनी की दृष्टि से गलत लिखा हुआ है। तो शब्द है शूर्पणखा। शूर्पणखा शब्द वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध लिखा है। अगर अर्थ की बात करूं, अगर अर्थ की बात करूं तो शूर्पणखा शब्द का मतलब होता है सूप माने छाज, और नख शब्द है नख यानी नाखूनों के लिए कि जिसके नाखून छाज जितने बड़े हों, तो उसके लिए शब्द आता है शूर्पणखा। ये सही शब्द है। सर्पिणी शब्द बिल्कुल सही लिखा है। श्वेत और अंगी, श्वेत धन अंगी, ये शब्द है दीर्घ संधि का, ये भी शब्द सही लिखा है। चतुरिणी, देखिए मात्राओं की दृष्टि मात्राओं की दृष्टि से तो शब्द ये ठीक है, किंतु इसमें ये जो इनी प्रत्यय है ये गलत है। शब्द होता है चतुर, तो चतुर शब्द में स्त्रीलिंग बनाने के लिए उसमें आ प्रत्यय का प्रयोग किया जाता है। तो शब्द चतुरिणी के स्थान पर शब्द आएगा चतुरा। क्यों क्यों आएगा? उसका कारण यह है क्योंकि चतुर एक विशेषण शब्द है और विशेषण शब्द में स्त्रीलिंग बनाने के लिए आ प्रत्यय का प्रयोग करते हैं। तो आंसर आ जाएगा आपका चौथा, डी सही हो जाएगा। आगे चलते हैं, किस विकल्प के सभी शब्द वार्तनिक दृष्टि से शुद्ध हैं? आपको ऐसा विकल्प बताना है जो दोनों शब्द सही हो। तो प्रज्वलित, देखिए प्रज्वलित जो शब्द है वो कुछ इस प्रकार लिखा जाता है, प्र प्लस ज्वलित। तो यहां जय एक फालतू है। त्योहार शब्द जो है वो लिखा जाता है अधत्य ये ओ हार, त्योहार, ये सही है। पारितोषिक, ये बिल्कुल सही लिखा है पारितोषिक।
गति अवरोध में ये आ जो है ये एक्स्ट्रा है, तो शब्द आएगा गति ये व रोध। इसमें एक चीज समझने की और है, वो क्या कि एक शब्द है गति, एक है अवरोध, तो यहां यण संधि का नियम लगा हुआ है, गति धन अवरोध, इस प्रकार लिखा गया शब्द है। ई और ए जुड़े हैं तो यहां पर ये ये बना है। अब ये तो आएगा, किंतु ये आ जो है यहां एक्स्ट्रा, ये इसकी गलती है शब्द में। अब श्रृंखला लिखा है, ये शब्द गलत है, श्रृंखला ना होकर श्रृंखला शब्द होता है, कुछ इस प्रकार लिखा जाता है श्रृंखला। इसमें और इस शब्द में यह अंतर है कि यहां पर ये जो श है तालव्य श और ये रिरी है, जबकि उसमें श और रे बना है, तो ये सही है और वो गलत है। शब्द लिखा है आशीर्वाद, तो आशीर्वाद ये शब्द में मिस्टेक है यहां पर, और शब्द होता है आशीर्वाद, तो दीर्घ ई का प्रयुक्त, प्रयोग किया जाता है आशीर्वाद शब्द में। आगे चलते हैं तो शब्द लिखा है अतियुक्ति। अतियुक्ति, अति धन उक्ति, उक्ति माने होता है कोई कथन, कोई कोटेशन, उसे कहा जाता है उक्ति। ये यण संधि का शब्द है, ई प्लस उ यू का सूत्र लगा है यहां पर, ये शब्द सही है। और शब्द लिखा है निरअवलंब, निही धन अवलंब, विसर्ग संधि का शब्द है। ये दोनों जो वर्ड्स हैं, जो शब्द हैं, वो दोनों सही हैं, तो आंसर आ जाएगा आपका दूसरा। आगे चलते हैं, वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध शब्द हैं। अब जब आप वीडियो के माध्यम से हमें देखते हैं तो इसका सही तरीका क्या है पढ़ने का कि आप अपना आंसर अपने एक नोटबुक में लिख लीजिए, और जब हम इसका एक्सप्लेनेशन आपको बता रहे हैं तब आप उसका पुनरावलोकन कीजिए, उसका निरीक्षण कीजिए कि हमारा उत्तर सही था या गलत था, और फिर बाद में सीखिए। तो आपसे अशुद्ध शब्द पूछे हैं, गृहिणी, गृहिणी ये शब्द है। अब इसमें एक शब्द है गृह और इनी प्रत्यय है, तो ये शब्द बिल्कुल सही लिखा है। हमें बताना क्या है, अशुद्ध। तो कई बार हम प्रश्न करते समय उत्तर उसके बताते समय कई बार यह भी भूल जाते हैं कि हमसे अशुद्ध पूछा है या शुद्ध पूछा है। पेपर में हमें इस चीज पर बहुत ध्यान देना होता है। दूसरा शब्द है दुरवस्था, तो दुर और अवस्था ये लिखा गया है, और इस शब्द में अगर मैं संधि की दृष्टि से देखूंगा तो ये विसर्ग संधि होगी, विसर्ग संधि। आगे की बात करें, ये भी शब्द सही लिखा है, सरोजिनी। तो देखिए शब्द होता है सरोज, सरोज का अर्थ होता है कमल का फूल, कमल के फूल को सरोज कहा जाता है। अब शब्द में सरोज में अगर मैं प्रत्यय लगाऊं इनी स्त्रीलिंग बनाने के लिए, तो ये ई जो है ये जय के ऊपर जाके लगेगी और जय में से ए की कमी होगी तब लगेगी। अगर जय में से मैं ए की कमी नहीं करूंगा तो जय का ए और इनी प्रत्यय का ई दोनों मिलकर ए बन जाएंगे। तो यहां से जय में से ए की कमी करनी पड़ेगी, तब मैं शब्द लिखूंगा सरो जी नी। और उस विकल्प में अगर हम ध्यान से देखें तो शब्द लिखा है सरोजनी, तो यहां यह शब्द गलत है, तो गलत ही हमसे पूछा है, तो आंसर तो आपका हो जाएगा तीसरा सही। चौथे शब्द को अगर देखें तो शब्द लिखा है रचयित्री, तो रचयिता ये पुल्लिंग शब्द है और रचयित्री ये इसी का स्त्रीलिंग शब्द है, तो ये शब्द भी ठीक है। आगे चलते हैं, किस शब्द में समास से संबंधिनी अशुद्धि है? संबंधिनी शब्द भी ठीक लिखा है, लिख सकते हैं ऐसा। तो समास से संबंधित अशुद्धि के भी प्रकार होते हैं, वर्ण के आधार पर, नुक्ते के आधार पर जिसे पाद चिन्ह भी कहते हैं, और शिरोरेखा के आधार पर भी वर्तनी गलत हो सकती है आपकी, और भी कई माध्यम हो सकते हैं, संधि का माध्यम भी हो सकता है। तो ये कह रहा है समास के आधार पर अशुद्ध लिखा है। नीरोग।
निही धन रोग, इस प्रकार लिखा जाएगा फिर निरोग, ये बिल्कुल सही है। अब एक शब्द है निही धन लज्जा। अब जब निही धन लज्जा लिखूंगा तो शब्द हो जाएगा निही का निर और लज्जा में ये जो आ है इसका लोप हो जाएगा, तो शब्द हो जाएगा लज्ज। तो शब्द बनेगा जी निर्लज्ज, ना कि निर्लज्जा। तो समास का मतलब है दोनों पदों को जोड़ देना, और समास के नियम संधि से ही निकलते हैं। बहुत सारी चीजें हम जल्दबाजी में नहीं पढ़ सकते। जिन चीजों को जल्दी से बताकर काम चल जाएगा उन्हें जल्दी बताया जाता है, और जिन्हें धैर्य के साथ में समझने की दरकार है, ज़रूरत है, आवश्यकता है, आप उसे धैर्य के साथ सीखें, टाइम देकर उस पर। क्योंकि दो मिनट अगर हम लगाते हैं किसी चीज़ पर तो वो आगे जो है हमें नंबर दिलाती है। तो शब्द है निर्लज्ज, निर्लज्जा गलत हो जाएगा यहां पर, ये आ गलत है, तो आंसर आ जाएगा आपका दूसरा। आगे देखते हैं, इसे भी सीख कर चलते हैं। देखिए बहुत प्यारे शब्द हैं यहां कि ये क्यों सही है और ये भी क्यों सही है। शब्द होता है अहन और निशा, निशा माने रात्रि। अब जब इनको जोड़ूंगा मैं तो इसमें ये जो आ है इसकी कमी हो जाएगी, और यहां ये जो न है इसका र में परिवर्तन होगा। अहन दिन के लिए भी कहा जाता है, तो शब्द हो जाएगा अहर निश। अब नवरात्र, नवरात्रि होता है, जब इसमें ये नव जोड़ेगा तो ये ई का लोप हो जाएगा, तो शब्द लिखा जाएगा नवरात्र। आगे चलते हैं, अशुद्ध शब्द का चयन कीजिए। अशुद्ध यानी गलत आपको बताना है कि अशुद्ध कौन सा है, अशुद्ध बताना है आपको। तो शब्द लिखा है तत् धन उपरांत, ये इसकी संधि है। अब ये तय का परिवर्तन हुआ द में, और ये उ जब इस पे लगा तो शब्द हुआ दू, तो त दु प रांत। अगर इस प्रकार लिखा है तो ठीक है, बिल्कुल सही है ये शब्द। पुनरुत्पादन, तो शब्द है पुनरुत्पादन, पुनः धन उत्पादन।
जब ये विसर्ग और उ जुड़ा तो ये विसर्ग का रे बना आधा, और इसमें जब उ मिलाया गया तो बना रू। हां, अगर इस रू की जगह इस प्रकार लिखा होता तो ये गलत होता। कारण क्योंकि ये रे में ये छोटा ऊ ना होकर ये बड़ा ऊ है और यहां ये रे में छोटा ऊ है। तो पुनः धन उत्पादन ये शब्द ठीक लिखा है। छत्र छाया, अब एक शब्द है छत्र और एक शब्द है छाया। अब इन दोनों को जब मैं जोड़ता हूं तो इसमें च का प्रवेश आ जाता है। उसका कारण है यहां पर रे का होना और यहां पर छ का होना और रे के भी स्वर का होना। तो जब यहां पर ये मिलेंगे तो बीच में च का प्रवेश हो जाएगा। इसे ही कहते हैं चागम संधि, च धन आगम, इसे ही कहते हैं चागम संधि। चागम व्यंजन संधि के अंतर्गत ही आती है, चागम संधि, शागम संधि इत्यादि। तो ये छत्र छाया शब्द लिखा जाएगा कुछ इस प्रकार से, छत्र आधा च, छ आ, ये आ, छत्र छाया। तो यहां पर च और होना चाहिए। अब चूंकि अशुद्ध पूछा गया है तो आंसर हमारा तीसरा सही है। मुनीश्वर को और देखते हैं। मुनीश्वर शब्द है मुनि। अब मुनि शब्द पर जब हम लिखते हैं तो छोटी ई लगाई जाती है इस प्रकार, मुनि धन ईश्वर। अब यहां जब दोनों मिली तो ये बड़ी ई बनी और संधि बनी दीर्घ। प्रश्न पढ़ते हैं, बहुत अच्छा प्रश्न है। किस विकल्प में आपको अशुद्ध शब्द है ये बताना। सभी शब्द अशुद्ध हैं। साम्यता, देखिए शब्द होता है साम्य, क्यों साम्यता शब्द गलत लिखा है? आप प्रत्यय एक लगा सकते हैं एक बार में, क्या दो प्रत्यय नहीं लगाए जा सकते? लगाए जा सकते हैं दो प्रत्यय भी, किंतु एक अर्थ के एक समय में दो प्रत्यय नहीं लगाए जा सकते। दोबारा बताते हैं, दो प्रत्यय भी लगाए जा सकते हैं किंतु तब जब उनके अर्थ अलग अलग हों। एक अर्थ के दो प्रत्यय एक बार में नहीं लगाए जा सकते। यहां पर यही कमी हुई है कि या तो साम्य लिखें या समता लिखा जाए।
चाहे तो सुंदरता लिखो या सौंदर्य लिखो, या तो साम्य लिखें या समता। अब यहां पर यह प्रत्यय है, यहां ता प्रत्यय है, और ये दोनों एक ही अर्थ के हैं, तो ये यह भी लिखा है और ता भी लिखा है, इसलिए ये शब्द गलत है। शब्द है सुंदर। अब अगर सुंदर में मैं यह जोड़ूं तो शब्द यहां वृद्धि होगी, यहां कमी हो जाएगी, प्लस माइनस का नियम लग जाएगा, तो शब्द बनेगा सौंदर्य। सौंदर्य, यह प्रत्यय लगा। अब यदि मैं यह ना लगाकर ता लगाता हूं तो शब्द बनेगा सुंदरता। सुंदरता, इस प्रकार सुंदरता कुछ इस प्रकार लिखा जाएगा। और यहां पर क्या हुआ है कि यह भी लगा दिया है और ता भी लगा दिया। इसी आधार पर शब्द है धीर, तो अगर यह लगाऊंगा तो शब्द बनेगा धैर्य। यहां वृद्धि हुई, यहां कमी हुई। वृद्धि कमी का नियम विशेषण में सीखा जाता है। एक बार मैं आपको यहां भी बताता हूं कि ये जो ई है ना, तो ई का पहला रूप ये है, दूसरा ये होता है, तीसरा ए और चौथा रूप है ऐ। तो इस वृद्धि का मतलब होता है कि इस ई का सबसे बड़ा रूप, इसलिए यहां ई के स्थान पर यहां आई लगाई गई है, दो मात्रा जिसकी प्रयुक्त होती है। ऐसे ही यहां पर ऊ में वृद्धि हुई है, ऊ इससे बड़ा बड़ा ऊ, फिर ओ और फिर औ। तो आप अगर गौर करें तो ऊ के स्थान पर यहां औ लगा है, यही वृद्धि का मतलब होता है। अब यहां धीर में यह जोड़ा तो बना धैर्य, या आप धीर में ता जोड़ सकते हैं तो हो जाएगा धीरता। आप धैर्यता नहीं लिख सकते ना, या तो यह लगाएंगे या ता लगाएंगे, इसलिए ये तीनों शब्द गलत हैं। अब चूंकि अशुद्ध पूछा है तो ये पहला ही आंसर आ जाएगा आपका। बाकी समता सही है, उदारता ठीक है और मधुरता भी ठीक है। यहां महात्मगण ठीक है, सर्वधन उत्तम, सर्वोत्तम गुण संधि का शब्द है, यह भी ठीक है। निष्प्रभ विसर्ग संधि है, निहि प्लस प्रभा, शब्द है निही धन प्रभा। अब जब जुड़ा तो ये जो विसर्ग है ये श में परिवर्तित हुआ इस प्रकार से। यहां भी नियम लगाया गया है। आगे चलते हैं। नैपुण्य, निपुण शब्द होता है, निपुण। अब जब यहां यह प्रत्यय लगाया तो यहां वृद्धि और यहां कमी हुई, तो वृद्धि हुई तो ई का आई बना और कमी हुई तो ण जो पूरा था वो आधा रह गया। ऐसे ही औचित्य शब्द है, उचित प्लस ये, यहां वृद्धि हुई तो ऊ का औ बना, यहां कमी हुई तो तय आधा हो गया। इसी प्रकार से आधिक्य शब्द है, अधिक प्लस ये, यहां वृद्धि हुई तो ए का आ हुआ, यहां पर कमी की गई तो के आधा हो गया। मैं मान सकता हूं कि आपकी चीजें समझ में आ रही होंगी, यदि नहीं तो अगर कोई चीज आपको पूछनी होती है तो आप कमेंट कर सकते हैं। प्रश्न देखते हैं किस विकल्प में सभी अशुद्ध हैं, तो ऐसे शब्द बताने हैं जो अशुद्ध हों आपके। तत् प्लस उपरांत व्यंजन संधि का नियम लगाया गया है, बिल्कुल सही है। तत् प्लस गति, ये भी व्यंजन संधि है। शाश्वत, शत प्रतिशत, महानता। अब देखिए शब्द महानता नहीं होती, शब्द होता है महत्व और ता, ये शब्द है। महानता हमने तो बहुत बार लिखा देखा है महानता शब्द, आप कहेंगे तो देखिए लिखने को तो ट्रक के पीछे भी लिखा होता है मां का आशीर्वाद, मां का आशीर्वाद, मां का आशीर्वाद। अब हो सकता है कि ये वर्तनी की दृष्टि से जब आपसे पूछा जाए तो ये गलत हो। हाल तो ये गलत है, कारण क्या है इसका कि ये रे जो है जहां लगा होता है उससे पहले इसे बोला जाएगा, पढ़ा जाएगा। तो ये आशीर्वाद ना लिखा होकर ये लिखा है आर्शीवाद, आ र शीवाद, क्योंकि रे का नियम ये है कि जहां लगा होता है उससे पहले प्रयुक्त होता है। तो जो ट्रक के पीछे हम देखते हैं कि मां का आशीर्वाद, तो ये आशीर्वाद शब्द गलत लिखा है।
इसलिए हम इस शब्द को इस प्रकार से लिखते हैं, क्योंकि हमें रे को यहां पढ़ना है, से के बाद आ शी र, तो वे पे लगाया जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जब बात आए एग्जाम की, बात आए शुद्ध की, ग्रामर की, वर्तनी की, व्याकरण की, तब वहां नियम अप्लाई हो जाते हैं। तो हो सकता है महानता आपने शब्द देखा लिखा देखा हो, लेकिन शब्द ये गलत है। शब्द होता है महत्ता, इस प्रकार, जिसमें महत्व में ता लगा हुआ है। अब ये महत्व शब्द जो है उसमें भी शब्द है महत्व और त्वय प्रत्यय है। तो जब इन दोनों को मैं जोड़ूंगा तो दो आधे तय बनकर कुछ शक्लो हाल ये होगा कि लिखा जाएगा महत्व, आधा तय दो बनेंगे। लिखने के लिए आप इस प्रकार लिख सकते हैं, लेकिन जब हम इसे कंप्यूटर में टाइप करेंगे तो जो कंप्यूटर में हिंदी के फॉन्ट होते हैं कुछ इसकी शक्ल इस प्रकार बना देंगे। ये दो तय, एक तय यहां लगाएगा और एक तय इधर। तो कई बार हम जल्दबाजी में इसको नहीं लगाते हैं, उस यही गलती है कि शब्द में महत्व है और ता है। आगे बढ़ते हैं। ज्योत्सना, आधा जय ये ओ, आधा तय आधा से न आ, बिल्कुल सही लिखा है। और शब्द होता है महीना। कई बार त्रुटिवश या जल्दबाजी में कहें तो हम महीना इस प्रकार लिख देते हैं ह्रस्व ई लगाकर, जो कि गलत है। आगे चलते हैं, अब शब्द को पढ़ेंगे। क्या शब्द है? संधि नियम का उल्लंघन होने के कारण अशुद्ध हो गया। किसके कारण? संधि नियम का उल्लंघन, अतिक्रमण हुआ। अभिषेक, अगर मैं इसकी संधि करता हूं तो शब्द बनता है अभिधन सेक। यह व्यंजन संधि है। व्यंजन संधि निही और सेध, निषेध, यहां भी व्यंजन संधि का नियम लगा गया, लगाया गया है। अनु और संगी, अनु धन संगी, लेकिन जब मैं इन्हें दोनों को जोड़ूंगा तो शब्द लिखा जाएगा अनुषंगी, यहां आएगा मूर्धा या मूर्धन्य से, जबकि यहां तालव्य से लिखा है। तो आंसर तो आपका आ गया सी। सु प्लस सुप्त, सुधन सुप्त, ई लगाया गया है तो ई भी लगा सकते हैं, सुसुप्ति। सुसुप्त शांत अवस्था, जो जिसमें एक्टिव जो ना हो या सक्रिय ना हो, जिसमें कोई क्रिया ना हो, सुसुप्त। ये शब्द आप भूगोल में भी पढ़ेंगे, हिंदी माध्यम में पढ़ते हुए, सुसुप्त ज्वालामुखी, वही शब्द है सुसुप्त, निष्क्रिय। आगे पढ़ते हैं, आगे शब्द देखते हैं। कौन सा शब्द अनुनासिक के आधार, अनुनासिक के असंगत प्रयोग होने के कारण अशुद्ध है, यानी कि अशुद्ध बताना है। अब किसके कारण? अनुनासिक के कारण। देखिए अनुनासिक और अनुस्वार में क्या अंतर है। ये बिंदी जो है और ये जो चंद्र बिंदु है, इसका नाम होता है अनुनासिक और इसे कहते हैं अनुस्वार। तो इस चंद्रबिंदी के आधार पर गलती है। अंगीठी अंगिष्टिका कहा जाता है, बिल्कुल सही है। देखिए कांटा शब्द है, उसी से शब्द बना कटीला। तो कांटा जब लिखता हूं मैं तो कुछ इस प्रकार लिखा जाता है। यहां क्या हुआ है कि ये चंद्रबिंदी के के ऊपर आनी है, जबकि ले के ऊपर लगाई गई है, तो शब्द है कटीला। तो यही शब्द गलत है, तो आंसर आ जाता है आपका दूसरा। ऋतुएं सही है और महंगाई सही है। यहां कई बार हम क्या कर देते हैं कि ऋतुएं केवल इसी प्रकार लिख देते हैं, तो यह भी गलती है। कहां चंद्र बिंदी आएगी और कहां केवल बिंदी यानी कि अनुस्वार का प्रयोग होगा, उसको भी ध्यान में रखकर अगर चला जाता है तो शब्द गलत होने के चांसेस नहीं रहते हैं। आगे चलते हैं। अनुस्व-, अनुस्वार प्रयोग के कारण कौन सा शब्द अशुद्ध है? अनुस्वार का मतलब होता है ये बिंदी। तांत्रिक, चलिए सही है, अंग बिल्कुल ठीक है। हंसिया, हंसिया एक तद्भव शब्द है, ये एक तद्भव शब्द है। अभ्यास से सब आप सीख जाएंगे। अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो करत करत अभ्यास के जड़ मत होत सुजान। अभ्यास करने से तो जो मति जड़ होती है वो भी सुजान हो जाती है, बुद्धिमान बन जाता है व्यक्ति, तो सब चीज हो जाएगी। तो ये तद्भव शब्द है और तद्भव शब्द में ये चंद्र बिंदी का प्रयोग किया जाएगा, ना कि बिंदी का। तो ये अनुस्वार की अशुद्धि है। आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि अगर मैं हंसिया शब्द को हंसिया इस प्रकार लिख दूं तो आपसे ऐसे भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं कि हंसिया शब्द में वार्तनिक दृष्टि से किस प्रकार की अशुद्धि है।
तो आंसर आ जाता है हंसिया। चंचल शब्द में जो ये बिंदी लगाई गई है, ये अनित्य बिंदु है, अनित्य बिंदु। यहां पर एक चीज हम सीखते चलेंगे अलग से, एक होता है नित्य बिंदु, एक होता है अनित्य बिंदु। नित्य बिंदु और अनित्य बिंदु में यह अंतर है कि हमेशा बिंदु रहेगा, वो परिवर्तित नहीं हो सकता, उसे कहते हैं नित्य बिंदु। और जहां बिंदी बदली जा सकती है, अंगा में, अइया में, णे में, न में और मैं में, उसे कहा जाता है अनित्य बिंदु। तो चंचल की ये जो बिंदी है ये बदली भी जा सकती है। कैसे? च, ये इस बिंदी से अगला च है तो च वर्ग का ही पंचमाक्षर अइया लिख देंगे, तो चंचल को हम इस प्रकार भी लिख सकते हैं। तो चंचल के ऊपर जो ये बिंदी है ना, ये अनित्य बिंदु है। इस प्रकार जैसे संहार शब्द लिखा है, स के ऊपर ये जो बिंदु है ये बदला नहीं जा सकता, इसी प्रकार लिखा रहेगा। इन पांच में से किसी एक में भी ये नहीं बदला जा सकता, तो इस बिंदु को मैं कहूंगा अनित्य बिंदु, ना कि नित्य बिंदु। इसे कहूंगा नित्य बिंदु। नित्य मतलब हमेशा, अनित्य बिंदु नहीं कहेंगे। बिंदी बदली जा सकती है तो अनित्य बिंदु, और नहीं बदली जा सकती तो नित्य बिंदु। ये बिंदु नहीं बदला जा सकता तो इसे कहेंगे हम नित्य, यानी हमेशा बिंदु ही रहेगा। हाल इसको हम और आगे जब रेगुलर क्लास में हम चैप्टर वाइज और थ्योरी बेस पढ़ते हैं तब उसे और अच्छे से सीखा जा सकता है, क्योंकि हम बहुविकल्पीय प्रश्न पढ़ रहे हैं तो यहां पर एक सीमा है। शब्द है आपका किस विकल्प में व्याकरणात्मक दृष्टि से अशुद्ध शब्द है, यानी आपको गलत बताना है क्या है। दवाइयां, देखिए अगर मैं शब्द लिखूं दवाई, तो दवाई शब्द औषधि के लिए आया है, औषधि। और अगर मैं इसमें वचन लगाने के लिए या जोड़ता हूं तो ये वचन बहुवचन के आधार पर ये जो ई है ये ह्रस्व हो जाएगी, तो शब्द लिखा जाएगा दवाइयां। लेकिन ऐसा तभी होगा जब मैं इसका एक वचन से बहुवचन बनाऊंगा। और उदाहरण आपको देता हूं, जैसे शब्द लिखा है नदी, शब्द लिखा है वधू। तो जब मैं नदियों में बहुवचन लगाता हूं तो मुझे कुछ इस प्रकार लिखना होता है, नदियां। अब ये यहां हटा देता हूं तो फिर से ये ई बड़ी हो जाती है। तो ऐसे ही वधू में जब मैं बहुवचन बनाऊंगा तो शब्द आएगा वधुएं। तो जब वधुएं लिखा जाएगा तो ऊ को हम बड़े की जगह छोटा लगाएंगे। तो वचन बदलने के साथ में शब्द के अंत में जो स्वर लगा होता है उसमें भी परिवर्तन आता है। ये वचन के नियम है। तो वचन के आधार पर इस शब्द में गलती थी। इलायची सही है। ईसाई में दोनों ई बड़ी बनती हैं, ईसाई। और अकाल, दुर्भिक्ष इसके लिए आता है, दुर्भिक्ष शब्द आता है अकाल के लिए। निम्न में से किस विकल्प में अशुद्ध शब्द का प्रयोग हुआ है? किस विकल्प में अशुद्ध यानी गलत? देखते हैं। चंद्रमौली, चंद्र चंद्रमा के लिए मौली कहते हैं माथे को, फोरहेड को कहा जाता है मौली। और चंद्रमौली स्पेशली आता है भगवान शिव के लिए, चंद्रमौली चिदम्बरा। पतंजलि, पतंजलि एक ऋषि हुए हैं प्राचीन काल में, ऋषि पतंजलि, और इन्होंने योग दर्शन लिखा है पतंजलि ने। तो शब्द है पतंजलि, इस प्रकार लिखा जाएगा। और ये जो तय के ऊपर अनुस्वार यानी बिंदु लगा है, इसको हम परिवर्तित भी कर सकते हैं इसमें। तो हम पतंजलि इस प्रकार भी लिख सकते हैं। आप पढ़ते समय या कहीं देखते समय अगर सही लिखा हो तो बाबा रामदेव जी की दवाइयों को अगर आप देखें, जो पतंजलि ब्रांड है जिनका, तो आपको शब्द ऐसा लिखा मिलेगा वहां पतंजलि, या इस प्रकार भी हो सकता है। तो शब्द ये गलत लिखा है पतंजलि। खेतीहर और किरीट, किरीट कहते हैं मुकुट को, या ताज के लिए शब्द आता है किरीट। आगे चलते हैं, वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द का चयन कीजिए। अब हमें बताना है शुद्ध यानी सही शब्द कौन सा है। तो एक शब्द होता है अंत्याक्षरी। अंत्याक्षरी में जब हम गाना गाते हैं, मान लीजिए कोई गाना गाया आपने कि मायरी माई मुंडेर पे तेरी बोल रहा है कागा, जोगन हो गई तेरी दुलारी, मन जोगी संग ला गा। तो गा पे हमने खत्म किया, तो गा से अगले वाले खिलाड़ी को गाना होता है। तो वहीं से इस खेल का नाम पड़ा कि अंत में जो अक्षर आया अगला गाना वहीं से गाना है।
तो कुछ शब्द है अंत प्लस ये और अक्षर और ई, ये शब्द है अंत्याक्षरी। अब जब मैं इन्हें दोनों को जोड़ूंगा तो यहां पर इस प्रत्यय के कारण तय का ह्रस्वीकरण हो जाएगा, तो आधा न आधा ते ये, ये का ए और अक्षर का ए जब मिला तो यहां बन गई दीर्घ संधि, तो बना आ श रे, रे में से ए कम हुआ तब ई लग गई, तो शब्द बना अंत्याक्षरी, जो पहले वाले विकल्प में है, बाकी ये तीनों शब्द गलत हैं। कुछ इस प्रकार बना अंत्याक्षरी। इसकी वर्तनी कई बार एग्जाम में पूछी गई है, तो ये किस प्रकार बना आपको समझ में आया होगा। आगे चलते हैं। प्रश्न है निम्नलिखित में से शुद्ध शब्दों का चयन कीजिए। संग्रह और शब्द है संग्रहीत, बिल्कुल सही लिखा है ये। उत और श्रृंखला, श्रृंखला और श्रृंखला शब्द है उच्च श्रृंखला। अब आ का वहां ह्रस्वीकरण है। अब देखना इसमें यह है कि ये जो यथेष्ट शब्द है, यथा धन इष्ट, ये शब्द है, तो आपको गौर करके देखें यहां तो क्या लिखा है, ठे, और यहां शब्द क्या है, टे, तो यहां पर इस व्यंजन की गलती है, तो ये शब्द गलत हो जाएगा हमारा। विविक्षा शब्द होता है जबकि शब्द है विवक्षा, तो ये शब्द भी गलत है। तो एक और दो ठीक है, जो विकल्प चौथे में है। ऐसे प्रश्न भी आपसे पूछे जा रहे हैं। अभी आप पैट का एग्जाम देखिए जो हाई स्कूल लेवल से निकाला जाता है, तो उसमें आपको ऐसे प्रश्न देखने के लिए मिलेंगे कि आपसे केवल एक प्रश्न नहीं पूछता, तीन चार शब्दों को देगा और उसका पूरा ग्रुप बना होगा, कुछ इस प्रकार से। आगे चलते हैं। शब्द है अधोलिखित शब्दों में से अशुद्ध शब्द का चयन कीजिए। अब हमें बताना है अशुद्ध शब्द कि गलत क्या है। देखिए कलाई, स्थाई। अब स्थाई जो शब्द है वो कुछ इस प्रकार लिखा जाता है। ई का प्रयोग जो है वो तद्भव या मूल रूप से देशज शब्दों के साथ होता है, जबकि तत्समिक शब्दों के साथ नहीं होता। और ये एक तत्समिक शब्द है, इसलिए यहां पर ई जो है ये गलत है। अब ये आंसर हो जाएगा आपका। बाकी रुलाई, हलवाई ये शब्द ठीक है।
आगे चलते हैं तो शब्द है आपका अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द छांटिए। हमें बताना है अशुद्ध वर्तनी किसकी है। व्यावसायिक, ग्राहिक और सांघातिक और षाणमासिक। यहां पर एक चीज गौर करने की है कि चारों शब्दों में ही एक प्रत्यय है, वो है इक, एक प्रत्यय। अब यदि मैं शब्द में व्यवसाय, व्यवसाय में अगर इक जोड़ता हूं तो शुरू में वृद्धि होगी और बाद में कमी हो जाएगी। वृद्धि और कमी का नियम अभी हमने आपको बताया था, एक बार फिर बताते हैं। वृद्धि का मतलब है कोई कोई भी शब्द के शुरू में अगर स्वर होता है तो उसमें वृद्धि हो जाती है। अब व में स्वर नहीं है, ये के अंदर है, तो ये में क्या है, ए है, और इसमें अगर वृद्धि करूंगा मैं तो ए का आ हो जाएगा, तो शब्द लिखा जाएगा वे ये आ, वे सा, ये में ए की कमी और इधर से लग गई है ई, तो शब्द बना व्यावसायिक। तो यहां पर आ और होना चाहिए था जो कि नहीं है, तो आंसर आ जाता है आपका ए। ऐसे ही शब्द है गृह और इक, तो ये रिरी का परिवर्तन रे में हुआ और आ की वृद्धि हुई, इस प्रकार बना गारहिक। संघात, संघात प्लस इक, यहां वृद्धि हुई तो स में सा हुआ यहां पर। और ऐसे ही शब्द होता है षण्मास, जब इक जोड़ा गया तो शब्द बना शाण मा सिक। तो वृद्धि का नियम को हम ध्यान में रखते हैं। आगे चलते हैं, शब्द वर्तनी की दृष्टि से किस विकल्प में शुद्ध बताना है आपको कि सभी शब्द शुद्ध कौन से हैं। तो पड़ोसी शब्द कुछ इस प्रकार लिखा जाता है, पड़ोसी, एक मात्रा लगाकर। फिर है द्वारका, द्वारका में ई नहीं आएगी यहां पर, यह गलती है। फिर शब्द है आपका ये द्रष्टव्य, बिल्कुल सही लिखा है। दंपति, अब देखिए हाल तो पति शब्द अगर केवल सिंगल लिखूंगा तो उसमें छोटी ई आएगी, लेकिन जब मैं जोड़कर लिखूंगा तो उसमें बड़ी ई आती है दंपति में।
श्रृंगार, ये शब्द में ये जो रिरी है ये गलत है, शब्द लिखा जाता है इस प्रकार, और पढ़ा भी जाएगा श्रृंगार ना कि श्रृंगार, क्योंकि ये श है, ये तालव्य श है आधा, और ये इसमें रिरी है। तो जब इन दोनों को जोड़ा तो कुछ बनावट इस प्रकार हुई, तो ये श और ये है री, तो ये हुआ श्री, अंग और गार, तो शब्द बना श्रृंगार ना कि श्रृंगार। गरिष्ठ, गरिष्ठ शब्द होता है और अतिथि है, दोनों ई छोटी आएंगी। अनुग्रहित में अनुग्रहित ये शब्द होता है। आगे चलते हैं तो आंसर आ जाएगा दूसरा, वार्तनिक। अब यही शब्द को अगर देखो तो शब्द लिखा है वर्तनी। अब जब इक प्रत्यय लगाया तो यहां कमी हुई और यहां वृद्धि हुई, तो ई की कमी हुई और आ की यहां वृद्धि हुई, तो शब्द बना वार्तनिक। कुछ इस प्रकार जैसे ही लिखा। दृष्टि से किस विकल्प में अशुद्ध शब्द का प्रयोग हुआ है, तो गलत बताना है हमें कि गलत कौन सा है। देखते हैं शुद्धिकरण। देखिए जब करण किसी शब्द के बाद में होता है तो यहां जो शब्द लिखा है इस शब्द में अगर अंत में ह्रस्व स्वर है तो वो दीर्घ हो जाता है। तो यहां पर शुद्धि जो इस प्रकार लिखा जाता है, जब मैं उसमें करण जोड़ूंगा तो इस ई का दीर्घ ई हो जाएगा, तो शब्द बनेगा शुद्धिकरण, कुछ इस प्रकार। तो ये गलत है। बाकी जाह्नवी गंगा की एक सहायक नदी भी है, गंगा का पर्याय भी है। अस्पर्श्यता और अन्वेषण, अनु प्लस एषण, ये यण संधि का शब्द है। आगे चलते हैं, वार्तनिक दृष्टि से अशुद्ध, फिर गलत बताना है आपको दुरवस्था। अब एक शब्द है दुर और एक है अवस्था, जब दोनों को धन करेंगे यानी कि जोड़ेंगे तो ये आधार है और ये ए, जब दोनों मिले तो ये रे पूरा हो गया। लेकिन यहां अगर गौर करें तो ये आ और लिखा है जो कि गलत है, तो शब्द लिखा जाएगा दुरवस्था ना कि दुरावस्था। तो ये मातृभक्त ये सही है। और ये शब्द कई बार बच्चे गलत कर देते हैं। देखिए, दो शब्द लिखे हैं, गौर करिए। ये लिखा है मात्र और ये लिखा है मातृ। इसका अर्थ है केवल और इसका अर्थ होता है मां। तो ये लिखा जाएगा, ये बोला जाएगा मातृ और ये बोला जाएगा मात्र। जब मैं बोलूंगा केवल दस रुपए, तो वहां केवल की जगह मात्र शब्द का प्रयोग करा जा सकता है, ये वाला। और जब माता लिखूंगा, जब मातृभाषा बोलूंगा, तो मातृभाषा इस प्रकार लिखा जाएगा, क्योंकि यहां मात्र से मतलब है मदर टंग से, मातृभाषा। और मातृभाषा को मातृभाषा उच्चारित करना भी सही नहीं है, गलत है। आगे चलते हैं। शब्द लिखा किस विकल्प में वार्तनिक दृष्टि से अशुद्ध शब्द है, गलत है। कृतज्ञ, बिल्कुल किसी के किए गए उपकार को मानना वो कृतज्ञ शब्द कहलाता है। निरोग, बिना रोग के, ये भी ठीक लिखा है। और अंतर्द्वंद शिरोधार्य, मध्याह्न, भौगोलिक, भूगोल और इक से बना है। शब्द होता है आपका पूजनीय, ये शब्द है। और हत और हतोत्साह, ये शब्द है। हतोत्साहित भी गलत है, क्योंकि एक बार में एक चीज का प्रयोग किया जा सकता है। शब्दों के नियम है संज्ञा और विशेषण के। तो आंसर आ जाएगा आपका चौथा, वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध शब्द का चयन कीजिए। तो अशुद्ध बताना है, गलत बताना है आपको। प्रिय दर्शिनी सही लिखा है। मनोचिकित्सा, अब यहां गलती क्या है? यहां पर संधि की गलती है। संधि की क्या गलती है? शब्द है मनः और चिकित्सा, यह शब्द है। तो नियम यह है कि अगर स्वर के बाद में विसर्ग हो और फिर विसर्ग के बाद में च, छ या श हो, तो विसर्ग का तालव्य श बन जाता है। और यहां क्या है? ओ। तो यह शब्द गलत है, शब्द लिखा जाएगा मनस चिकित्सा। तो यहां पर किसकी मिस्टेक है? संधि के नियम का उल्लंघन है। तो यह भी पूछा जा सकता है कि इस शब्द में अशुद्धि का क्या प्रकार है। निहारिका और प्रकुपित बिल्कुल सही है।
निम्न में से किस विकल्प में शुद्ध शब्द का प्रयोग हुआ है? ईसाइन, ये शब्द ठीक है। अभिशापित, ये गलत है। देखिए अभी सही लिखा है, अभिशप्त होता है, शापित नहीं होता। दर्दीला नहीं होता, दर्दनाक होता है। केवल प्रत्यय जोड़ने भर से काम नहीं चलता, प्रत्यय सही जोड़ा जाए, शब्द के अनुरूप जोड़ा जाए, यह भी ध्यान में रखा जाता है। क्रोधित, अब इस शब्द को हम बोल भले ही देते हैं, लेकिन यह शब्द गलत है। क्रोध से शब्द बना है क्रुद्ध, ये शब्द है और ये गलत है। किस शब्द में वार्तनिक अशुद्धि है? अशुद्धि है तो बहुत ध्यान से देखिए, शब्द लिखा है कुतूहल, बिल्कुल सही है ये तो। द्रवीभूत, तो शब्द होता है द्रवीभूत, जब भूत शब्द जुड़ेगा तो ये जो छोटी ई होती है ये बड़ी ई में परिवर्तित हो जाएगी, तो आंसर आ जाएगा दूसरा। निमीलित बिल्कुल सही है, और भार्या पति बिल्कुल सही है, भार्यापति, भार्या स्त्री का पर्यायवाची भी है, तो पति पत्नी लिखा है कायदे में वो। अनुचित अनधन उचित, देखिए कितना अच्छा शब्द है वो। व्यंजन प्रयोग के कारण अशुद्ध शब्द का चयन कीजिए। अच्छा, अशुद्ध ढूंढना है हमें, तो शिष्टाचार सही है, शिष्ट और आचार, और उच्च शिष्ट भी ठीक है, किम वदंती, और विशिष्ट नहीं होता, विशिष्ट होता है। शब्द है वि धन शिष्ट, तो यहां टे की गलती है और इसे ही कहते हैं व्यंजन वाली अशुद्धि। तो चौथा विकल्प ठीक है इसका। प्रश्न देखते हैं, बहुत अच्छा प्रश्न है, ध्यान दीजिए। इस विकल्प में व्यंजन वर्ण के असंगत प्रयोग के कारण शब्द अशुद्ध हुआ है आपका, व्यंजन वर्ण के। निश्चेष्ट पृष्ठभूमि शब्द है तड़ित ज्योति, जिससे शब्द बना है तड़िज ज्योति, संधि है यहां। और जड़ मति, मति बुद्धि को कहते हैं, और लय के नीचे बिंदु नहीं आएगा, ये ध्यान में रखेंगे। तो यहां शब्द है पृष्ठ, यानी पेज, पृष्ठभूमि, उसके लिए शब्द आया, और शब्द है यहां टे, इसका भी आपको ध्यान में रखना है कि कौन सा शब्द टे लगा है कहां, इसमें डे लगा है।
क्या पूछा है? लब्ध प्रतिष्ठित शब्द अशुद्ध है। कह रहा है लब्ध प्रतिष्ठित शब्द अशुद्ध है, अशुद्धि का कारण हो सकता है। मैंने अभी आपसे चर्चा की थी कि आपसे यह तक पूछा जा सकता है कि गलती का कारण क्या है, क्योंकि 2024 चल रहा है सर, दिन प्रतिदिन कंपटीशन नित्य नए नए आयामों को छू रहा है, वो भी क्यों ना। तो जितना आसमान ऊंचा होता जाएगा आपकी उड़ान भी उतनी बढ़ती जानी चाहिए। ये खिलाड़ी में खास बात होनी चाहिए। तो शब्द देखते हैं, तो लब्ध और प्रतिष्ठ ये शब्द है। वहां पर जब मैं लब्ध इसके साथ में जोड़ूंगा यानी समास करूंगा तो समासिक अशुद्धि है इसके अंतर्गत, संधि की नहीं है, उपसर्ग की नहीं है, सामासिक अशुद्धि है। तो जब समास यानी दो शब्दों को इस प्रकार लिखा जाऊंगा, लिखूंगा या द्वंद्व करूंगा तो यहां प्रतिष्ठित ना होकर शब्द हो जाएगा प्रतिष्ठ, सामासिक अशुद्धि। वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध विकल्प छांटिए। अशुद्ध शब्द है लघु और तम। जैसे अवस्था होती है, डिग्री होती है, कंपैरेटिव और सुपरलेटिव डिग्री, ऐसे ही विशेषण में अवस्था है, मूलावस्था, उत्तरावस्था और उत्तमावस्था। तम और तर, तो लघु में जब तम जोड़ूंगा तो शब्द बनेगा लघुतम। ये तो हो गया आपका तम लगाया गया, लेकिन जब सर लघु में उत्तर जोड़ूंगा, इसे कहते हैं शॉर्ट नोट्स, शॉर्ट नोट लिखना, और लॉन्ग आंसर शॉर्ट आंसर जो होता है ना, तो उसे शॉर्ट आंसर को हम कह सकते हैं लघु उत्तर, छोटा उत्तर। तो वो शब्द है लघु, ये छोटा उ और उत्तर। अब ये दोनों जब ये उ जुड़े तो ये बड़ा उ बना, और ये बड़ा उ किस पर जाएगा? ये जाएगा घ पर, तो शब्द बनेगा लघुत्तर। तो या तो शब्द ये होता लिखा हुआ वहां पर, या ये होता। अब चूंकि दोनों में से कोई नहीं है तो वो शब्द गलत है। तो किस प्रकार लिखा जाना चाहिए? तो इस प्रकार लिखा जाना चाहिए, क्योंकि घ पर छोटा उ है, इस आधार पर यहां दो तय नहीं होने चाहिए थे। आगे देखते हैं, विद्यार्थी परिषद बिल्कुल सही है, परिषद में द में हलंत लगाते हैं, याद रखेंगे। पक्षी राज सही है, और जब पक्षी में से राज हटा दूंगा तो पक्षी की मात्रा फिर से बड़ी हो जाएगी। युव संदेश, अब जब संदेश हटाएंगे तो युवा हो जाएगा।
जब शब्द को जोड़कर लिखा जाता है तो शब्दों में आपस में भी परिवर्तन आता है, ये भी हमें ध्यान में रखना है। अशुद्ध वर्तनी वाला विकल्प चुनिए। यूपी पुलिस में, sscgd में वर्तनी से कितने प्रश्न आते हैं आप जानते ही हैं। तो केवल वर्तनी देखकर शब्द को नहीं सीखा जाता, वर्तनी सीखने के लिए प्रत्यय उपसर्ग आना, समास आना, संधि आना, पर्यायवाची आना, ये सभी आना जो है वो वर्तनी के लिए अच्छा होता है। अशुद्ध वर्तनी वाला विकल्प चुनिए। तो शब्द होता है आपका अति और उक्ति। उक्ति माने कथन। अब ये छोटा ई और ये उ, जब मैं जोड़ूंगा तो यू बनेगा, ये यण संधि है। अब सोचिए अगर किसी ने संधि ट्रिक से पढ़ी है तो वो ये नहीं बता पाएगा कि अति युक्ति में ये उ जो है ये बड़ा ना आकर ये छोटा उ आएगा। और यदि मैं संधि पढ़ते समय ट्रिक का प्रयोग करता हूं तो मैं अपनी वर्तनी से हाथ धो हाथ धो बैठूंगा, वर्तनी समझ नहीं आएगी। और केवल वर्तनी ही समझ नहीं आएगी, पर्यायवाची को कैसे समझ पाएंगे? क्योंकि पर्यायवाची को समझने के लिए एक दूसरे से जोड़ना आना चाहिए, जो कि हमें संधि में सीखना पड़ता है। इसलिए कुछ चैप्टर बेस पढ़ लिया जाए अगर कुछ चैप्टरों का, तो ज़्यादा बेहतर होता है, उसमें सहूलियत है। ट्रिक भी काम आती है, लेकिन सब जगह ट्रिक नहीं काम आती, कुछ तो मेहनत चाहिए ही चाहिए सर। तो यही इसमें गलती है पहले ही शब्द में, बाकी शब्द शब्द बाकी सारे शब्द ठीक हैं। अशुद्ध वर्तनी लिखा है यहां पर, ये वर्तनी वाला विकल्प चुनिए, मुमूर्षा। अब ये वन वर्ड में अगर आपने पढ़ा हो तो शब्द होता है मु मूर शा, मुमूर्षा शब्द है। विभीक्षा, सुश्रूषा, त्रिपुरारी। अब अगर सब में देखें ना तो इसमें भी संधि का नियम लगाए, यहां भी संधि का नियम लगाए, यहां भी संधि का नियम लगाए, संधि के नियम लगे गए हैं। तो ये शब्द गलत लिखा है, बाकी ठीक है। रोगी के सेवा करने की भावना, ये है शुश्रूषा।
त्रिपुरारी शंकर को कहा जाता है, बाकी अर्थ आप खुद भी जान सकते हैं। सारी चीजें अगर हम बता देंगे तो आपके लिए भी तो कुछ रहना चाहिए, तो दो शब्द आपके लिए हैं वो। शुद्ध वर्तनी वाला बताना है, इकतीस गलत लिखा है, उनचास उनचालीस गलत है, चौदह नहीं होता चौदह होता है, तिरपन सही लिखा है, तिरपन नहीं होता तिरपन शब्द होता है, एक और तीस ये शब्द है जो बना है एक से और तीस से, तो शब्द है इकतीस, यहां इकतीस है तो इकतीस इस प्रकार लिखा जाएगा, इकतीस, यहां तय ज्यादा है, चौदह होता है, और उनचालीस नहीं होता, उनचास होता है। आगे चलते हैं, किस शब्द में वार्तनिक अशुद्धि है? नूपुर मेहंदी के लिए भी आता है नूपुर। मुहूर्त नहीं होता, मुहूर्त होता है, जिसे हम मुहूर्त कह देते हैं खड़ी बोली भाषा, या उत्तर प्रदेश में कहूं तो पश्चिमी उत्तर प्रदेश के उसे कह देते हैं मुहूर्त। तो शब्द होता है आपका मुहूर्त। जुलूस सही है, और युयुत्सा युद्ध की इच्छा, और युयुत्सु युद्ध की इच्छा रखने वाला। मैथिली गलत है पहला शब्द, वर्ण लोप के कारण। तो देखिए अशुद्धि का प्रकार भी पूछा है यहां पर आपसे। मई थी ली शब्द है, ये ठीक है, बाकी सब ठीक है, ये आंसर आ जाएगा इसका। प्रश्न पढ़ेंगे बहुत आराम से और प्रश्न करेंगे, वार्तनिक दृष्टि से अशुद्ध बताना है आपको। काशीराज बिल्कुल सही है, काशी। अब जब काशी इस प्रकार लिखा जाएगा तो ऐसे लिखा जाएगा, और जब मिल जाएगा ना ये, तो काशी पे ये छोटी ई आ जाएगी। क्यों आ जाएगी? क्योंकि राज शब्द उसमें जुड़ा। कई बार दो शब्दों को आपस में जोड़ने से उनमें स्वरों में बदलाव आ जाता है, वही कारण है। शशिकला ठीक लिखा है, स्वाभी स्वामी भक्त ठीक है, पक्षी गण गलत है, क्योंकि पक्षी तो इस प्रकार लिखा जाएगा, गण इस प्रकार लिखा जाएगा, लेकिन जब दोनों शब्द जोड़ेंगे तो ये ई का ह्रस्वीकरण हो जाएगा। ह्रस्वीकरण इसे ही कह देते हैं ह्रस्वीकरण और दीर्घीकरण के नियम। तो शब्द लिखा जाएगा पक्षी गण।
तो बी सही है इसका। वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध शब्द बताना है आपको। रचनावली, पहला ही शब्द गलत है, शब्द है रचना और अवली। अवली माने होती है कतार या पंक्ति या लाइन जिसे कह सकते हैं आप, रो। घ्राणेन्द्रिय, नाक की सूंघने की जो इंद्रियां होती हैं उनके लिए शब्द आता है घ्राणेन्द्रिय। शब्द है गृहस्थ, और जब यह प्रत्यय लगाया तो यहां समतुल्य वृद्धि और कमी का नियम लगा। दुर्बल शब्द है दुर्बल, और दुर्बल में जब यह प्रत्यय जोड़ा तो यहां वृद्धि और कमी का नियम लगा, इसीलिए ल आधा लिखा गया है। और यहां उ के स्थान पर अ है, उसका कारण है यहां वृद्धि हो जाना। तो ए आंसर सही हो जाएगा यहां पर। असंगत वर्ण का प्रयोग हुआ है। इकट्ठा, इकट्ठा शब्द होता है तो शब्द यहां ट आएगा ठे के स्थान पर। चट्टान सही है, गड्ढा सही लिखा है, कबड्डी भी ठीक है, इकट्ठा गलत है, तो ए आंसर आ जाएगा यहां। देखिए कितना अच्छा शब्द है। अशुद्ध शब्द का चयन कीजिए, स्रोत। अब कई बार हम छोटी क्लासों में क्या करते थे कि ये क्या लिखा है, अगर ध्यान दें आप तो इसे क्या पढ़ेंगे आप, ये आधा स है और त्रय त्रिशूल है, तो इसे स्त्रोत पढ़ते थे क्या आप? अगर पढ़ते थे तो कमेंट बॉक्स में करना स्त्रोत। जबकि शब्द होता है ये स है, आधा स। अगर मैं इसमें रे जोड़ूं तो ये किस प्रकार लिखा जाएगा? आप कहोगे ये हो गया स और ये इसमें हो गया रे, तो ये शब्द लिखा गया कुछ इस प्रकार। ये शब्द तो होता ही नहीं है, स्त्रोत नाम का शब्द नहीं है, स्रोत शब्द होता है। अभी स्रोत का मतलब होता है माध्यम। माध्यम, मैं आपसे कहूं कि आपके पैसे कमाने का क्या स्रोत है, क्या जरिया है, क्या माध्यम है। और अगर मैं इस प्रकार लिखूं तो इसे क्या पढ़ेंगे हम? ये लिखा है स्रोत। यहां पर यह स्रोत जो है वो श के अंदर रे है, तो इस प्रकार भी लिख सकते हैं बिल्कुल। ये और ये दोनों एक हैं, क्योंकि ये जो श होता है ये इसी का ही समर्थन करता है। ये स्रोत का मतलब होता है सुनना, कान के लिए श्रोता, सुनने वाला, इस प्रकार।
उत्क्षिप्त ठीक है, यहां पर ये वाला जो शब्द है यहां पर भी ये से आएगा और ये भी ठीक है। आगे चलते हैं, शब्द शुद्ध बताना है आपको, तो कैलाश बिल्कुल शुद्ध लिखा है, यहां पर तालव्य श नहीं आता, कैलाश नहीं होता, कैलाश होता है। वैश्या, देखिए अगर मुझे वैश्या लिखना है तो वैश्या कुछ इस प्रकार लिखा जाता है जिसे कहते हैं देह व्यापार करने वाली महिला, जो अपने शरीर को बेचकर व्यापार करती है उसे कहते हैं वैश्या। तो वैश्या जब लिखूंगा तो एक मात्रा लगाऊंगा, ना कि दो। लेकिन अगर मुझे दो मात्रा लगानी हो तो शब्द होता है वैश्य। वैश्य एक वर्ण है जो आप ऋग्वैदिक काल में पढ़ते हैं, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। वैदेही, वैदेही शब्द लिखा जाता है, वैदेही। अब ये वैदेही शब्द बना है विदेह से, विदेह, इस प्रकार, और प्रत्यय लगा है और यहां वृद्धि हुई है। के केई नहीं होता, कई के ई, ये शब्द है और ये ठीक है शब्द। आगे चलते हैं, किस विकल्प के सभी शब्द वार्तनिक दृष्टि से शुद्ध हैं? गुणीजन ठीक लिखा है, निरीह है ये भी ठीक है, प्रेयसी ये भी ठीक है, न्योछावर में न्यो एक मात्रा आएगी, पड़ोसी में भी एक मात्रा आती है, और उदीची, तो उदीची में दोनों ई बड़ी आएंगी। बीमारी होती है, बीमारी नहीं होती। सफलता, सफल पूर्वक नहीं होता, सफलता पूर्वक होता है। सिंदूर लिखा है, शब्द है सिंदूर, बड़ा हुआ आएगा। तूफान, तूफान लिखा है, शब्द होता है तू और फे के नीचे नुक्ता, क्योंकि फे में भी अंतर होता है। एक फे ये है जो फे होता है उर्दू में, और एक फे ये होता है दो चश्मी वाला जो फे होता है, तो दोनों में अंतर है यहां। निरुत्तर में, निरुत्तर में रे में छोटा उ आएगा, और चार दीवारी ना होकर शब्द होता है चाहर दीवारी। तो तीनों सही पूछे थे, तो आंसर आ जाएगा आपका ए। निम्न में से किस शब्द में वार्तनिक अशुद्धि है?
दशरथी सही है, वाल्मीकि ठीक है, समिति, शतावधि, ये शतावधि शब्द गलत है, शत सौ और अब्दी शब्द होता है अब्दी, बड़ी की मात्रा लगेगी तो आंसर आपका डी बी आ जाएगा। दूसरा, वार्तनिक दृष्टि से अशुद्ध विकल्प चुनिए। प्राणी विज्ञान बिल्कुल ठीक है। मृत्यु उपरांत, अब ये दीर्घ संधि बनी है, मृत्यु पर छोटा उ, उपरांत ये है, दोनों जब जुड़े तो शब्द बना मृत्युपरांत। अगर बड़ा उ लगा है तो ठीक है। चलिए, मुनीश्वर, मुनिधन ईश्वर, यहां भी दीर्घ संधि है, बिल्कुल ठीक लिखा है। वृत्त्यानुप्रास, अब वृत्त्यानुप्रास गलत है, शब्द होता है वृत्ति, आवृत्ति, वृत्त्यानुप्रास में वही तो होता है जिसमें सीरीज चलती है, वृत्त्यानुप्रास। ये चंदू की चाची ने चंदू, ये वृत्त्यानुप्रास के अंतर्गत आता है। अनुप्रास अलंकार के पांच भेद होते हैं अनुप्रास के, लाटानुप्रास, वृत्त्यानुप्रास, श्रुत्यानुप्रास, अंत्यानुप्रास, इस प्रकार से। अनुप्रास, तो जब यहां छोटी ई निकली और ये ए निकला तो यहां दोनों को जोड़कर यह बना और ये यण संधि का शब्द बना। तो कुछ इस प्रकार लिखा जाना चाहिए, वृ आधा ते ते ये नु प्रास। अच्छा, एक तो यहां ते और आएगा और यहां आ गलत है तो आंसर आ जाएगा दूसरा। आगे चलते हैं, ठीक है, ये वाली स्लाइड खत्म होती है हमारी। और अगर कोई भी आपका डाउट होता है आप कमेंट बॉक्स में लिखिए और टेलीग्राम चैनल पर आ जाइए, हमारे अबाउट सेक्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। प्ले स्टोर से हमारी एप्लीकेशन भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, studybypathaksir के नाम से ही आपको मिलेगी। उस पर आपको बहुत सारे फ्री कोर्सेज प्रोवाइड कराए जा रहे हैं और पेड कोर्सेज भी हैं उसके ऊपर। कोई डाउट होता है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछिए, अपने किसी सखा मित्र को ये वीडियो शेयर कीजिए जो पढ़ाई के लिए बहुत जागरूक हो, तैयारी करना चाहता हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए। अगर चैनल पर पहली बार आप आए हैं तो आप इसे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और प्लीज़ बेल आइकन को दबाना ना भूलें। जय हिंद, वंदे मातरम।